हेलो ट्रेडर्स आई आज हम लोग देखते हैं कि रेनको चार्ट पे रेनको चार्ट पे ट्रेडिंग कितनी आसाम हो जाती है किस तरीके से छोटा stop loss लगता है और किस तरीके से हमारे profit निकलती है आप रेड्लाइन देख रहा हो जो अभी हाइलाइट हो रही है आज की आप देखोगे आज की नो तीस की नो तीस पे आज ये रेड्लाइन डाली गए जब मार्केट स्टार्ट हुआ और यह 19,500 का कॉल आप्शन है और आज मार्केट जो है वो दिन भर साइड़ वेज रहा है दिन भर साइड़ वेज रहा है और इस साइड़ वेज मार्केट में भी रेनको की साहता से किस तरीके से इमेंस प्राफिट निकलते हैं देखिए सूपर ट्रेंड ने यहाँ पर आपको बाई का सिगनल दिया और हंड्रेट से गया है नियर बाउट 109 तो आपको 10 जलेंगे कैलकुलेटर में कि 10 पॉइंट्स यहाँ पर मिले है ठीक है 10 पॉइंट्स यहाँ पर मिले है ठीक है जी अब आये फिर इसने यहाँ पर से सिगनल दे दिया यहाँ पर हम लोगों ने अपना प्राफिट बुक कर लिया फिर इसने क्या दिया है फिर इसने यहाँ प पर मिले हैं प्लस यहाँ पर प्लस करते हैं त्वंटि-फइव पॉंट्स फिर अब देखें इसने फिर यहाँ पर विल दी एक ही ऑप्षण कि मैं बात कर रहा हूँ इसने फिर यहाँ पर से ले दिया फिर हम लोगों ने इसको saver, तो near about 20 points हम लोगों फिर यहाँ पर मिले हैं, plus 20 points, अब यह देखिए, यह इसने यहाँ पर थोड़ा सा by cell by cell का signal generate किया है, तो यहाँ पर मान लीजे आपका 20 point का इस तो अपलासिट हो गया, हाला कि 20 point है नहीं, बट मैं 20 point लेके चलूँगा, 20 point का इस तो अपलासिट हो गया, तो मैंने यहाँ पर calculate कर लिया, minus 20 points, यह देखिए, यह calculator यहाँ पर चल ला है, यह आपके सामने जो है, यह calculator चल ला है, minus 20 points, मैंने इसको calculate कर लिया, और फिर मैंने equal to कर दिया, 35 points अभी तक हमारा gain हुआ, ठीक है, अब फिर आईए आगे चलते हैं, फिर मैं, फिर इसने यहाँ पर buy दिया, मैं एक ही option की बात कर रहा हूँ, 19,500 C की, फिर यहाँ पर इसने buy दिया, buy दिया है 60 के आसपास, और यह कहां तक गया है, 92 के आसपास, 92 पर इसने फिर sale दे दिया है, तो यहाँ पर फिर हम लोगों ने 30 points बुक किये, मैं यहाँ पर आपको फिर से add कर देता हूँ, 30 points, plus 30 points, equal to कर दिये, total 65, 65, मैं एक ही option की बात कर रहा हूँ, मैं sale की position लेकर चली नहीं रहा हूँ, फिर आप देखिए, फिर इसने यहाँ पर trade दिया है, यहाँ पर, अब यहाँ पर कितने points गेन हुए, यहाँ पर gain हुए, आप देखोगे, यहाँ पर gain हुए है, आपने 64 पर खरीदा, और 69 पर base दिया, 5 points गेन हुए, तो इसको नहीं लेंगे, छोड़ दिये, 5 points इसको छोड कर देते हैं, इसको add नहीं कर दे, फिर इसने यहाँ पर 68 पर दिया, 68 पर buy दिया, और कहां तक दिया, 68 पर 80 तक buy दिया, तो 70, 80, plus 10 points, तो फिर मैं इसमें 10 points add कर रहा हूँ, plus 10 points, equal to कर दिया, और फिर देखिए, फिर मैं इसको यहाँ पर लेके चल ला हूँ, आगे की तरफ, अब फिर इसने यहाँ पर buy दिया है, देखिए, यहाँ पर buy दिया है, तो 77 to sell तक पकड़ेंगे, 93, तो हो गया near about, 77, 10, 87, 15 points की near about, फिर मैं इसमें calculator में 15 points में add कर रहा हूँ, ठीक है जी, equal to कर दिया, 90 points हो गया, ठीक है, sell का signal मैंने छोड़ दिया, sell का signal मैंने छोड़ दिया, अब फिर आते, यहाँ पर एक छोटा सा buy दिया, चलिए, इसके मैं 10 points का stop loss hit करवा देता हूँ मैं, और मैं इसमें minus 10 points कर देता हूँ, minus 10 points, equal to 80 points अभी तक हम अपने gain में चलना है, 80 points हम अभी तक gain में चलना है, फिर इसने 30 के आसपास जाके फिर buy दिया है, और 31 पे माल लिजे हमने इसको buy किया, और कित्रे पर चोड़ा 53 पे, तो माल लिजे 20 points हमको मिले, यहाँ पे 20 points, तो फिर मैं इसमें plus 20 points मैंने add कर दिया, 100 points मिल गए, अब आईए फिर आगे चलते हैं, यहाँ पर माल लिजे 10 points का stop loss हीट हो गया, तो माल लिजे मैं minus 10 कर देता हूँ, equal to हो गया 90 points, अभी तक मेरे पास 90 points का gain चला है, ठीक है, फिर इसने यहाँ पर trade दिया है, फिर इसने यहाँ पर trade दिया, 47 पे और कहां तक गया है, 56 तक, तो 10 points मैं इसमें add कर देता हूँ, plus 10 points equal to 100 points फिर से हो गया, ठीक है जाब, फिर आगे चलते हैं, sell point को छोड़ दिया, फिर last में जाके इसने एक buy दिया है, यहाँ पर near about आपका 3 बचकर 5 minute पर buy दिया, 31 पर buy दिया है, और 45 पर sell दिया, तो 10 points इसके भी add कर लेते हैं, प्लस 10 points, तो equal to total आपने दिन भर में 110 points कवर किये, अगर आप निफ्टी के एक lot में हैं, और निफ्टी का lot size जो है, 50 का है, तो into कर दीजे 50, तो आपके दिन भर में कित्ते बचे, कित्ते बन गए, 5500, एक lot से, तो आपको अब इसकी power पता चल गई होगी, कि Renko chart की power क्या है, पता चल गई होगी, कि Renko chart की power क्या है, इसमें जो आपका SL है, max to max 10 points का है, target, जब तक आपका buy आ गया, buy की उपर आप buy कीज़े, जब sell signal दिखा दे तो आप निकल जाएए, simple सी बात है, इतने sideways market में आज इसकी ये performance रही है, Renko की आज के sideways market में ये performance रही है, तो आप सूची की कल trending market था और हमारा 100 रुपए का जो option था, वो 202 रुपए तक गया था, तो आशा करता हूँ कि आपको ये जानकारी समझ में आई होगी, इससे आपको थोड़ा सा view मिला होगा, जादा जानकारी के लिए आप हमारे नंबर 858888888818434 पे connect कर सकते हैं, ठीक है जाब, तब तक के लिए धन्यवाद, आपका दिन शुब हो,